हेलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल लॉजिक पांच शाला स्टार्ट करती है जोग्राफिकी एक और वीडियो जिसमें आज हम बढ़ेंगे भारत की नदियों के बारे में ठीके तो भारत की नदियों के बारे में हम डीटेल से स्टटी करेंगे तो बिल्कुल वीडियो को मत चोड़ेगा क्योंकि यहां भी से क्वेशन जरूर बनता है एक्जाम में ठीके तो पहले हम बात कर लेते हैं कि भारत की जो नदियों उसको हमने किस प्रकार से डिवाइट किया है तो उत्पत्ती और जल की मात्रा के आधार पर भारत की नदियों को दो प्रकार से डिवाइट किया गया है पहली है हमारी हिमाले नदी जिसे हम सदा बाहर नदी भी कह सकते हैं और दूसरी है दक्षिन भारत की नदियां या फिर इसे प्राइदी प्राइदी नदी कह सकते हैं देखे अब हमने इस काटेगरीस में डिवाइट क्यों किया है इस पारे में भी पता होना चाहिए तो हमने इन्हें इस केटेगरिस में डिवाइट इसलिए क्या है क्योंकि तो हिमाले नदिया होती है उनमें वर्ष भर जल भरा रहता है तो इस वज़र से इसको सदा बहार नदी भी कहा जाता है क्योंकि इसमें वर्ष भर जल रहता है और दक्षिन भारत की नदिया यानि जो प्राइदी पी नदिया है उनमें क्या होता है इने बरसाती नदी भी कहते हैं क्योंकि इनमें पूरे वर्ष जल नहीं रहता जब बारिश होती है तम इनके पानी जो इनका पानी है उसमें जो होता है वो बहा पैदा होता है यानि उस पर इन में पानी सबसे ज़ादा होता है पूरे टाइम में इन में पानी नहीं रहता है मैं ऐसा नहीं कह सकते कि पूरे साल भर जो है वो इन नदियों में पानी रहता है तो दोनों में डिफरेंस है इसलिए हमने इने कैटेगरीज में डिवाइट किया है अब अगर बात करें कि हिमाले नदिया और सदा बाहर नदियों में कौन कौन से नदिया आती है तो जो हिमाले नदिया यानि जितनी भी नदिया ग्लेशियर से निकल रही होंगी उन में हमेशा वर्ष बर जल बना रहे हैं कोई ग्लेशियर देखे पिंखलते रहते हैं नमुना, ब्रहमपुत्र, सिंधू, जेलम, चेनाव, रावी, व्या, सतलज, रामगंगा, गुम्ती, गंडक आदी तो यह जो जितनी भी नदिया अभी हमने नाम लिया, यह सारी के सारी जो नदिय है यह ग्लेशियर से निकल रहे हैं कहीं न कहीं से इसलिस का नाम क्या है? हिमाले नदिया है, दूसरी दरफ बात करते हैं प्राइदी पिये नदियों की, तो इसमें कौन-कौन सी नदिया आ जाती है? महा नदी, गुदावरी, कृष्णा, नर्मदा, ताप्टी, सो नदी, चंबल, बेतवा, केन, आदी तो यह सा नदिया ऐसी हैं जो से बरशाती नदिया है, वारिश के दिनों में पानी भारा रहता है, तो इन केटेगरी में हमने डिवड और नदियों के बारे में अच्छे से और जीटाञें बिल्कुल अच्छ से करेंगे, वो भी चार्ट पार्दिय हम से, बिकोज यह थियोरी तो हम पढ़ लेते हैं लेकिन जो हमारे माइन में फिट रहती है ना बात वो रहती है चार्ट वाली बात तो बिल्कुल आसान भाशा में एक आसान सा बिल्कुल चार्ट है आपको अच्छी से समझ में आएगा तो इसके लिए पूरी वीडियो देखेंग भारत में वो सिंदू नदी है और यह सिंदू नदी निकलती कहां से इसका उद्गम स्थल गया है एक्वेशन यही पूचा आएगा कि सिंदू नदी का उद्गम स्थल निम्नमे से कौन सा है तो यह बात धियान रखनी है तो देखें सिंदू नदी जो है वो निकलती है ति इस इस्थान से प्रवेश करती है यहां से यह भारत में प्रवेश करती है तो किस इस्थान से प्रवेश करती है उस इस्थान का नाम है दम चौक यहां से यह भारत में प्रवेश करती है उसके बाद जम्मु कश्मीर लेह होते हुए यह क्या करती है भारत से बाहर निकलती है और जिस स्थान से भारत से बाहर निकलती है उस स्थान का नाम है चिलास तो दो चीज़े याद रखनी है एक तो हमें याद रखना है कि भाई इसका उद्गम इस्थल कहां से है तिबबत बोखर चुही मानी से इसका उद्गम इस्थल है दूसरी बात क्या का याद रखती है कि भाई भारत में प्रवेश करती है तो दमजोग से प्रवेश करती है और जब बाहर निकलती है भारत से तो चिल्लास नामक जगे से ये भारत से बाहर निकल कर कहां पहुँच जाती है पाकिस्तान में पहुँच जाती है पाकिस्तान में पाकिस्तान से नीचे जाके अरब सागर में गिर जाती है और इधर से इसमें काबोल नदी है जो इसमें एड़ हो जाती है बीच में तो क्या दिहां रखना है? क्याक्या मैंने बोला तिभबत, बोकर चुहमानी, दमचौक से प्रवेश भारत में, चिलाज से बाहरत से बहान निकल जाती है, सुलेमान परवत इसके दिशा मोर देता है, अदक्षन की तरफ, काबुल नदी इसमें जुड़ताती है, पाकिस्तान से, एन देन उसके बाद ये गर जाती है, अरब सागर में जाके, तो ये हुई हमारी पहली नदी, सिंधु नदी, ध्यान रहेगा, उसके ब है, जिसका नाम है अनंतनाग, वहां पर एक जील है, शेशनाग, वहां से जेलम नदी निकलती है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, ये इसका हो जाएगा, उद्गम इस्तल हो जाएगा, फिर ये जेलम नदी, श्री नगर इसके रास्ते में पढ़ता है, श्री नगर शहर भारत की सबसे बड़ी मीटे पानी की जील और जेलम नदी के ही रास्ती में बढ़ती है उसके बाद आगे जब बढ़ती है जेलम नदी तो यहाँ पर कश्मीर घाटी भी इसी के किनारे है और इसी के इसी नदी पर एक परियोजना बनी है जिसका नाम है तुलबुल परियोजना तो ये ध्यान रखे का ये बात भी important है कि तुलबुल परियोजना जो है वो किस नदी पर बनाए गई है तो ध्यान दखे का तुलवल परियोजना जो है वो जेलम नदी पर बनी हुई है ठीके उसके बात ये नदी क्या है आगे चलते हुए दक्षन के तरफ जाके इधर से क्या होता देखे इधर से चेनाव नदी आती है और ये चेनाव नदी में आके मिल जाती है इसका मतलब जो जेलम नदी है वो चेनाव नदी की सहायक नदी भी हो सकती है ठीके अब आती है थर्ड पे थर्ड है हमारा चेनाव नदी देखे ही ध्यान क्या रखना है कि वह जो चेनाव नदी है वो दो नदियों से मिलके बनी है तो हमें ध्यान क्या रखना है कि चेनाव नदी दो नदी से मिलके बनी है पहली है चंदर दूसरी है भागा जब चंदर और भागा नदी दोनों आपस में मिलती है वहाँ पर एक दर्रा है बारलाचा दर्रा तब यहां से जो नदी निकलती है दोनों नदी के मिलने से जो नदी बनी उसका नाम है चेनाव नदी तो अगर पूछ रहेगा कि चेनाव नदी किन दो नदियों के संगम से ब तो ये तो बातों ही चेनाव नदी की उसके बाद हमारे पर चौथी नदी आती है रावी नदी जो निकलती है वो निकलती है रोहितांग दर्रा हिमाचल प्रदेश से इसका जो उद्गम स्थाल है वो है रोहितांग दर्रा उसके बाद ये पंजाब होती हुई क्या पंजाब वो नदी इसमें आके मिल जाती है रावी में और चेनाव के उपर कौन सी थी जेलम देखें कैसे याद रखें इसको लाइन वाइज याद रखें पहले सिंदू नदी दी, सिंदू नदी बाद में जाके सारी नदीया सिंदू में ही मिलेंगी ठीके तो अभी सिंदू का अलग रखी दूसरी थी जेलम, जेलम मिल रही थी चेनाव में, चेनाव मिल रही है रावी में, अब ये रावी जो है वो सतलज में मिलेगी, तो इस तरीके से लाइन वाइस इसको ध्यान रखेगा, उसके बाद अगली नदी है व्यास नदी, व्या यह जब दक्षिन के तरफ जाती है यहां पर इधर से 17 नजी मतलब यह 17 नजी में मिल जाती है पहले ही और जहां पर 17 नजी पर मिलती है उस स्थान का नाम है हरी के बैराज काफी important question है बन सकता है कि हरी के बैराज पर कौन-कौन से दो नदी आपस में मिलती हैं, तो पहली है ब्यास, दूसरी है सतलज, सतलज भी यहीं से देख लेते हैं, सतलज नदी भी तिबबत से निकल रही है, यह मांसरोबर जील से निकल रही है, और इसके रास्ते में शिपकिला दर्रा पड़ता है, और यहां पे यह हरी के बैराज मे दोनों नदी आपस में आके मिल जा रही है उसके बाद सदलज नजी आगे बढ़ती है और यहाँ पर एक बांध है जिसका जो काफी famous है भाकडा नांगल बांध तो यह कई बार question पूचा गया है कि भाकडा नांगल बांध जो है वो किस नदी पर बना है तो याद रखी का सदलज नदी पर भाकडा नांगल बांध जो है वो बना है इसके बाद अगर बात करें तो जो हरी के बेराज ता यहां से इंदरा गांधी नहर निकल रही है तीकि इस बात को ध्यान रखेगा कि हरी के बेराज से ही नीचे की तरफ को इस बात करते हैं पंजाब, हरियाना, राजिस्तान और उत्तरप्रदेश तो यह जो जितनी भी आपको जानकारी बताई जारी है अब बात करते हैं यहां से आई सतलच उपर से कौन कौन से आरी थी जेलम, चेनाव, रावी यह तीन नदी उपर से यहां यह जो आपको बनाया गया है यहां से देखी, मैं एक बाद फिर से उपर का डाइगराम दिखा देती हूँ यहां से जेल, यह आरी है पाकिस्तान में जिसमें काबुल नदी मिल रहे है हमारी कौन से सिंदू यह जेलम, चेनाव में मिल गई फिर देखे, चेनाव जेलम आगे बढ़ी है तो यह रावी में मिल गई उसके बाद यह आगे बढ़े तो यह सतलज में जाके मिल गई सतलज में देखे, सतलज यहां पर सतलज नदी में कितनी नदी यहां पर मिल रहे है यहाँ पर मिल गई यह चार नदी आपस में उसके बाद जब चार नदी आगे जाके बड़ी इधर से कौन सी आ रहे थी हमारी यह है हमारी जहलव और जिस जगह पर यह पाँचो नदी मिलती है उस स्थान का नाम उसे हम पंच नद कहते हैं पंच नद का मतलब पंच का मतलब पांच नद का मतलब नदी और जिस स्थान पर पांच नदी मिलती है उस स्थान का नाम है मिठान कोट तो यह काफी important question है अलग भी है कि जहां पर पांच नदी मिलती है जिस स्थान का नाम पंच नद है वो पांच नदी कहां पया की मिलती है उस स्थान का नाम क्या है तो याद नभी के जो बीच का स्थान ये वाले इस स्थान का नाम है सिंद सागर दो आब तो पूछा भी जा सकते हैं कि जो बीच छेतर है उसका क्या नाम है तो सिंद सागर दो आव है उसका नाव इसी तरीके से अगर बात करें जेलम नदी और चेनाव नदी के जो बीच का स्थान है उसका नाम है चार्ज दो आव और चेनाव और रावी का स्थान है रेचना दो आव रावी और व्यास के बीच का स्थान ह विस्त दोव यह इनी के लेटर्स से मतम इनी के वर्ण से ही मिलके बने तो आपको इस तरीक से ध्यान रह सकता है तो बिल्कुल अच्छे से इस चीज को ध्यान देगी है हमने नदी तंत्र पड़ा जिसमें सिंदू जेलम जेनाव रावी व्यार सतलज यह नदी आपस में आके जो नदियां पढ़ेंगे वो चार्ट के माध्यम से पढ़ेंगे क्योंकि यह माध्यम सबसे आसान तरीका है पढ़ाने का और इससे याद भी चल्दी हो जाता है आई अप आपको वीडियो अच्छी लग्योगी मिलते हैं अगली वीडियो में तो चैनल को लाइक शेयर सब करना बिलकुल ना भूले और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कर ले इससे बेले कि जोग्रफी के अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप जोग्रफी के प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियो वहां से देख सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक यू